ओम शांति। हाँ, आप क्या अनुभव करती है? इस सभा में बैठे है, अपने को क्या अनुभव कर रहे हो? ऐसे अनुभव हो रहा है सामने देखने से। तो माताएं कैसे स्टूडेंट बन गई है, ऐसे दृश्य हमने कब नहीं देखा। इतना सारा सब माताएं सुबह में तो बैठती हो एक दो से मिल मिल के, पता नहीं इतना चला, लेकिन अब की जो सभा देखी, कायदे से देखी, बैठने का भी तरीका होता है नहीं, कैसे बैठना है। बाबा हमको हमेशा सिखाते थे, जब याद में बैठते हो तो आपस में मिलके नहीं बैठो, श्वास संकल्प सबका अपना अपना होता है। तो जितना हो सके योग में जब बैठते हो तो एक दो से थोड़ा दूर दूर होके बैठो। तो हमने देखा पता नहीं कौन किसने ये सभा आज बनाई है। ये तो बहुत आज की सभा जो बैठी है एक दो से दूर दूर होके, ये अच्छा है। याद में बैठो एकदम निरसंकल्प होके, एक दो का बीच बीच में अंग अंग से न मिले, समझा ना। बैठना ऐसे है। हाँ, कोई देरी से आता है, जैसे ये माता आई देरी से, उसको आके ऐसे हिलाया, तो जिनको आगे कान के कारण भी आना है, आगे बैठना है, तो वो सभा में पहले आके बैठे, दूसरे को कभी भी हिलाए नहीं, समझा नहीं। वो पता नहीं अंदर कैसे बाबा से मुलाकात कर रही है, क्या रूह रहान कर रही है अंदर, किस झूले में झूल रही है, प्रेम के झूले में है, ज्ञान के झूले में बैठी है, आ, या कोई खुशी के झूले में, आनंद के झूले में बैठी है, बाप के संग संग किस संबंध से वो मिल रही है। हाँ, उसको ऐसे ऐसे करने से वो जैसे नीचे उतर आती। तो कभी भी कहाँ बैठो, ये एक ऐसी बात नहीं है जैसे और सत्संग में जाते हैं, हाँ, कथा सुनने के लिए, कथा सुनी चला गया। ये देखो बैठक ही ऐसे है जैसे पढ़ाई है, बहुत बड़ी पढ़ाई, यूनिवर्सिटी लगी पड़ी है। हाल ही ऐसा बना हुआ है जैसे सब गॉडली स्टूडेंट्स बैठे हैं। अभी आपको ये अनुभव ऐसे होगा।
बैठने से ही, ऐसे हाल में बैठने से तो माता फार्म जो है नहीं, हाँ ऊपर में वो माता नहीं हूं, लेकिन मैं स्टूडेंट हूं। ईश्वरी पढ़ाई पढ़ती है नहीं, तो पढ़ाई के टाइम कौन पढ़ाई रहा है? बाप, टीचर, सतगुरु। जो बाप है वो ही टीचर है, तो हम उनकी पढ़ाई पढ़ रहे हैं। अब भी गीत में क्या सुना, ऐसा प्यार ऐसा श्रृंगार कौन कर सकता, रूहों को इतना प्यार कौन दे सकता है, ऐसा श्रृंगार कौन कर सकता है, रूहों का बाप। तो ये एक स्टूडेंट लाइफ है। ऐसे पढ़ाई सुबह में भी दादी ने कहा सबके पास चौपड़ी पेंसिल होवे, बहुत आपको आनंद आएगा लिखत में भी, पॉइंट्स लिखेंगी फिर स्मृति में लाएंगी, तो आपको ऐसे लगेगा एकांत में जैसे स्टूडेंट पढ़ाई पढ़ते हैं नहीं राजविद्या, तो जब उसके इम्तिहान के दिन होते हैं तो वो बगीचे में जाके पढ़ाई रिवाइज करते हैं। ये भी हमारा रिवाइज कोर्स है। पिछाड़ी, क्योंकि आज मैंने सुना कोई कोई माताएं कहती है, पुरानी माताएं, पता नहीं पीछे हमको बुलाएंगे या नहीं, कौन सा टाइम आने वाला है, ये अंतम बाबा का बुलावा आया, हमको बहुत खुशी हो गई है, ऐसे लग रहा है जैसे ये पिछाड़ी में हम आए हैं, पीछे क्या हालात हो जानी है। बड़े लगन से उमंग से हाँ सभी दौड़ी दौड़ी आई है। हाँ कल क्या होगा कहा थोड़ी जाता है, कहा भी नहीं जाता है, मालूम नहीं कल का पर्दा कौन सा आएगा, परसों का पर्दा कौन सा आएगा। शुभ कार्य में कभी देरी न करनी चाहिए। कोई शुभ संकल्प आवे उसको भी चलाए न देना चाहिए। अच्छा पीछे शुभ संकल्प को फिर करेंगी, करेंगी नहीं, मिनट के बाद पता नहीं वो संकल्प मर्ज हो गया और बाहर की परिस्थिति क्या हो गई। इसलिए कभी भी शुभ घड़ी, शुभ संकल्प कभी नहीं पीछे ये करूंगी, पीछे पर नहीं रखना। जो आया अब करना है।
तो हमने देखा हमारी जो माताएं हैं वो गार्ली स्टूडेंट बन के आई है, बड़े उमंग हुलास से पढ़ाई पढ़ने के लिए आई है। हाँ, भट्टी का अर्थ भी तो पढ़ाई है नहीं, भट्टी माना ही क्या? भट्टी में ईंटें जब पकती है लाल होके निकलती है, काली ईंटें होती है। तो ये भी एक बदलना होता है। तो बदलना किस आधार से होता है? ये स्व उन्नति का वर्ष चल रहा है, बदलने का समय चल रहा है। हर एक आत्मा अपने को बदलने के लिए आई है। मैं बदलेंगी तो मेरा परिवार बदलेगा, समाज बदलेंगी, हाँ, विश्व बदलेगा, परंतु पहले मैं बदलूं। हम कहे समाज बदले, ये परचिंतन हो गया। हम कहे हमारे लौकिक परिवार में पति बदल जावे, बच्चा बदले, पोतरा बदले, निरंत बदले, सास बदले, परचिंतन है। हम उसके लिए पहले नहीं अंदर संकल्प करें, पहले संकल्प करें स्व उन्नति का, मैं बदलूं, मेरे को बदलना है। बाबा कहते हैं ये आपका लक्ष्य है, सर्व गुण संपन्न। अगर एक गुण की भी कमी हो गई तो मेरा गुण अगर उसमें नहीं होगा व्यवहारिक जीवन में, तो मेरा व्यवहार दूसरे को अच्छा नहीं लगेगा। समझा नहीं? वो गुण नहीं होगा। जहां समझो हमको सहन करना है किसको, परंतु हमारी धैर्यवत अवस्था नहीं है, धैर्यता का गुण नहीं है, सहन करने की शक्ति नहीं है, तो कोई ऐसी परिस्थिति आती है, कोई ने ऐसी बात कर दी जिसमें धैर्यता नहीं होगी, तो जुबानी जुबानी उसको कोई शब्द बोल देगा ऐसा जो उसको जख्म पहुंच जाएगा। क्योंकि धैर्यता का गुण जो है वो व्यवहार में बहुत जरूरी है। एक धैर्यता की अवस्था हो, दूसरा सहनशील हो, क्योंकि इस प्रवृत्ति में परिस्थितियां आएंगी, न सिर्फ परिस्थितियां विघ्न भी आएंगे, परंतु वो कोई समझे इसके कारण ये विघ्न आया, इसके कारण ये हुआ।
नहीं, विघ्न लाने के भी निमित्त मैं हूं, परिस्थिति को ले आने के निमित्त भी मैं हूं। जिसका अपने अंदर का गहराई में ध्यान गया हुआ होगा, अंदर जैसे सागर है, सागर के अंदर चले जाओ, शांत, ऊपर से लहरें है, तो मोती कहाँ से मिलते हैं? सागर के तले से। अंदर सागर भरपूर है, बाहर की लहरें। हम उस ज्ञान सागर के बच्चे हैं, मास्टर सागर। इतना ही जितना हम अंतर्मुखता में रहते हैं, साइलेंस में अंदर रहते हैं, उतना हमारे अंदर बहुत कुछ है। हर एक बच्चे को बाबा ने खजाने दिए हुए हैं, अविनाशी ज्ञान का खजाना है, समझा नहीं? अविनाशी ज्ञान का खजाना माना शक्ति। जैसे कोई को तन की शक्ति होती है, शरीर अच्छा होता है, कोई को धन की शक्ति होती है, धन बहुत होता है, तो समझता है मेरे पास सब कुछ है, समझा नहीं? उनको फख्र रहता है मेरे पास तन भी अच्छा है और धन भी अच्छा है, परंतु उसके पास मन अच्छा नहीं तो कोई काम का न धन है न तन है, समझा ना? वो समझता है मैं अच्छा हूं, परंतु इस मन जो है अगर वो इसका अच्छा नहीं है, मन रोता है, तो कोई नहीं कहेगा ये अच्छा है। इसलिए इस आध्यात्मिक शक्ति के लिए मन अच्छा होना चाहिए। अगर मन अच्छा हो गया तो उसके सदके तन भी अच्छा हो जाता है, तो धन भी पीछे पीछे आने लगता है। क्योंकि ये अविनाशी ज्ञान धन ऐसा है, जितना बांटो उतना आता है, पीछे पीछे आता है, तो उनसे सब कुछ आता है। कहते हैं बाप तू रहो मेरा, जग रहेगा तेरा। अगर कोई समझे नहीं मैं जग में हूं, दुनिया में हूं, मेरे को दुनिया में चलना है, तो जरूर उस रस्म रवाज सबसे चलना पड़ता है, वो मेरे को करना पड़ता है। परंतु ये उसको संकल्प आता है जो अपन को गृहस्थी समझते हैं।
गृहस्थियों को ये संकल्प आएगा भी जरूर, क्योंकि समाज में है गृहस्थी, वो समझेगा नहीं। सब जो भी गृहस्थी लाइफ में सब कुछ करना होता है, हमको करना ही पड़ेगा। परंतु ये लौकिकता है जरूर। बाबा ने गृहस्थी नहीं बनाया है। हाँ, प्रवृत्ति में कौन सी प्रवृत्ति दी है? हाँ, ट्रस्टी प्रवृत्ति। जैसे कोई को संभाल के लिए दिया जाता है, नहीं कोई का भाई कोई मर जाता है, शरीर छोड़ता है, पैसा है, कोई समझता है मैं धर्मशाला बनाएगा, ऐसा पैसे से अच्छा काम हो गए, तो ट्रस्ट बनाते हैं। तो वो जो ट्रस्टी होते हैं वो समझते हैं इसका मालिक वो था पैसे का, मैं नहीं हूं मालिक। जैसे उसने कहा है इसको संभाल के ये ये पुण्य का काम करना, वैसे मेरे को करना है। ऐसे ही शिव बाबा ने अपने बच्चों को जो गृहस्थी है उनको ट्रस्टी बनाया है। कोई को सेंटर में रखा जो बंधन जिनका हल्का है, जिनको बाल बच्चे हैं उनको ट्रस्टी करके रखा। आप घर में रहो। क्यों रखा? आप न रहेंगे तो वो बच्चे अच्छे नहीं बन सकेंगे, उनको संग नहीं अच्छा मिलेगा। पति को अच्छा संग मिले, बहू को अच्छा संग मिले, बच्चे को अच्छा संग मिले, वो आपके कारण हो। आप रहेंगी तो उनको आपके द्वारा बहुत कुछ शक्ति मिलनी है। बाबा ने आप बच्चों में फेथ रखा, यही मेरे बच्चे राइट हैंड है जिनको मैं प्रवृत्ति में रखूं, क्योंकि इनका स्नेह है मेरे से, मन मेरे में है इनका, मेरे आगे कुर्बान है बच्चे, तो फेथ रहता है, सच्चे बच्चे है ये, मेरे हैंड है, एक मददगार बच्चे है। तो किन से कौन सी मदद लेनी है, किन से कौन सी मदद लेनी है। तो बाबा ने समझा तो ये बच्चे प्रवृत्ति को अच्छा रख सकते हैं ट्रस्टी बन के, इनको वहां रखे, क्योंकि कई ऐसी माताएं हैं जो आज भी कहती है हमको तो भाई यहाँ मधुबन में ही रख दो, हमको तो कोई सेंटर में रख दो, भाई बाल बच्चा कौन संभालेगा।
रचता रचना को संभालेंगे, तेरे बिगर वो कैसे ठीक होंगे? लगन तो है आपकी बहुत अच्छी, बाबा से प्यार है, परंतु हमारा कोई ऐसे सन्यासियों मुआफिक घर बार छोड़ने का थोड़े ही है। हमको तो जो पुरुषों ने नहीं किया, सन्यासियों ने नहीं किया, वो आज ये शक्तियां करके दिखाती है, माताएं करके दिखाएंगी। क्योंकि इतना समय पुरुषों ने पवित्रता का व्रत रखते आए हैं, संन्यासी बने, अच्छे अच्छे महामंडलेश्वर जो है, जिन्होंने इस पृथ्वी को फिर भी बचा के रखा था, परंतु विश्व नहीं बदल सकी उनके कारण। लेकिन जब माताएं आगे आई है, पवित्रता का बीड़ा उठाया है, तो माताओं के कारण प्रवृत्ति सारे की सारी पवित्र हो जाती है। नारी ने नर तारे, ऐसे नहीं कहेंगे कि पुरुषों ने स्त्रियों को तारा, तारा नहीं कहेंगे। चाहे शादी में उनको कहते हैं पति गुरु है, पति परमेश्वर है, उनके पीछे चलना है, पर वो पति में ताकत नहीं आई जो वो पीछे कदम पीछे कदम रख सके। अगर पति शराबी होगा, मीट अंड खाने वाला, जुआ खेलने वाला, ऐसा ऐसा होगा तो स्त्री कैसे उनके पीछे चलेंगी? वो भी ऐसी बनेंगी। जो चली है उनके घर बार बर्बाद हो गए हैं। कहीं समझते हैं तो जरूर हमको कंपनी देनी है पतियों को, वो भी मीट खाती, अंडा खाती, बच्चों को टीवी दिखाएंगी, उनको सिनेमा साथ ले जाएंगी, क्लब ले जाएंगे, ऐसे भी परिवार बर्बाद हो गए हैं। ये तो माताओं के हाथ में है जिंदगी का। हाँ, जिंदगी बचाना, जिंदगी न बचाना, हाँ, पाप का काम करना, पुण्य का काम करना, ये माता गुरु माता के हाथ में है। शुरू शुरू में हम जब बाबा के पास गए तो भी बाबा माताओं को जब देखता है, ये माताओं के हाथ में जिंदगी बच्चों की है, परिवार की है। माताएं जागेंगी, जब अच्छी दिल से जागेंगी, सारा विश्व जागेगा। जब तक माताएं नहीं जागेंगी, विश्व सोएगा। माताओं में कई गुण है, क्योंकि कोई कोई कार्य किस द्वारा होना है, निमित्त बनते सभी है, सब में कोई ना कोई विशेषताएं होती है। ऐसे नहीं है विशेषता नहीं होती है, हर एक बच्चे में विशेषता कोई ना कोई है, लेकिन माताओं की विशेषता एक अलग है।
माताएं चाहे, क्योंकि अब भी छत्तीस मा, गुण माताओं के तो बत्तीस गुण पुरुषों को के कम दिखाते हैं। अगर माताएं उनको दिव्य गुणों में ले आवे तो माताएं विश्व का उद्धार कर सकती है। अगर माता में, अगर उसमें पूरा समझ आ जावे, पहले तो ज्ञान की शक्ति होवे उसमें, पुण्य क्या है पाप क्या है, ये रियलाइज अंदर करे, क्योंकि इस सारे आध्यात्मिक शक्ति का फाउंडेशन है ज्ञान, विवेक। विवेक क्या काम कर रहा है, विवेक में क्या रियलाइज हो रहा है, अंदर बुद्धि में क्या रियलाइजेशन आई है। जब तक रियलाइज नहीं होता है तो पाप का काम छूट नहीं सकता, परिवर्तन अपनी जीवन में नहीं होगा। इसलिए बाबा रोज सुबह सवेरे ज्ञान समझाता है सभी को। कई है यहाँ माताएं जो रेगुलर क्लास नहीं करती है, समझती है हमारा बाबा से मुरलीधर से प्यार है, परंतु नहीं, शक्ति है ही शिव शक्ति, शक्ति में शिव की शक्ति चाहिए, समझ चाहिए। रॉन्ग क्या है, राइट क्या है, पाप क्या है, पुण्य क्या है, रियलाइज करे, हर बात को रियलाइज करे। जजमेंट, निर्णय शक्ति तभी आती है, क्योंकि माताओं को कई फैसला घर में करना होता है, बच्चों का फैसला करना पड़ेगा, संबंधियों का फैसला करना पड़ता है, कई बातों का फैसला घर की रानी माता होती है। तो माता बहुत अच्छी चाहिए, घर की रानी है, घर संभालने वाली है, खर्चा माता करती है। आज क्या आनी है सब्जी, आज घी आना है, आज देना क्या है, आज शादी करानी है, दाज क्या देना है, लेना क्या है, ये माताओं के हाथ में है। पुरुष तो कमाई में जाता है, माताओं के हाथ में देता है। तो माताओं को बहुत पुण्य और पाप को संभाल के, भाई ये खाता मेरा किस जगह जाएगा।
प्रैक्टिकल कर्म करते हैं नहीं, कर्म का खाता है इसमें। सेकंड सेकंड कर्मों की बहुत गुह्य गति है, सारी कर्मों की बाजी चल रही है। हर एक अपना कहते हैं ना तकदीर बना के आई हूं, हर एक बच्चा अपने साथ तकदीर ले आता है। कोई बच्चा वही मां को बच्चा अंधा लूला लंगड़ा पैदा होगा, कोई बच्चा बहुत अच्छा पैदा हो जाएगा। बेचारा बच्चा आया तो सही दुनिया में, छोटेपन से कोई आगे के जन्म ऐसा कर्म करके आया जिनको न आंख है, न टांग कोई को है, न हाथ है, न बोल सकते। क्या क्या बच्चों की आज जिंदगी बेचारों की। पाप, कोई आंखों से बुरा देखता है अंधा हो जाता है, कोई कानों से निंदा सुनता है बहरा हो जाता है, कोई मुख से कोई को ऐसा बुरे शब्द बोलता है तो गूंगा हो जाता है, जख्म पहुंचता है ना। कोई को शब्द बोलो उनका देखो अंदर कितने संकल्प चलते हैं, उसके लिए जख्म पहुंचाए दिया। मार से भी ये बोल जो होता है नहीं, वो ज्यादा दुख देता है। कहाँ उसको जुबान मिल सकती है अच्छी करवा बोलने। तो ये ये जो है कर्मों की गति है अंदर। ऐसे थोड़ी बेचारा छोटे बच्चे ने क्या ऐसा यहाँ आके किया जो दुख भोगा, दुख दे के आया है, उसको दुख मिलता है छोटेपन से। कुछ मां का ऐसा संबंध आगे के लेन देन का है जो उस मां के गर्भ में आया, जो बेचारी उसके कारण वो भी दुखी हो जाती है। कहेंगी ना मैंने क्या ऐसा कर्म किया जो बच्चा आया। ये लेन देन के हिसाब देखो। इसलिए बाबा कहते हैं लेन देन जब करते हो तो समझ सोच के करो, चाहे संकल्प, चाहे वाणी, चाहे कर्म, चाहे तन, चाहे मन, चाहे धन, सफल हो रहा है या कहां असफल होता है। ये बड़ी समझ चाहिए। यहाँ ज्ञान तो मिल गया सबको, परंतु प्रैक्टिकल में मैं कैसे उनको यूज कर रही हूं, उसमें मेरे कर्मों की क्या गति चलेंगी। मैं आई हूं बाबा के पास, जो कर्म बंधन तिरसठ जन्म से मैं बंधन में बंध गई, उससे छुटकारा पाने के लिए, बंधन मुक्त होने के लिए, क्योंकि मुक्ति जीवन मुक्ति दाता एक परमात्मा, और कोई देहधारी मनुष्य मुक्त नहीं कर सकता। बंधन से मुक्त एक बाप कर सकता है। इसलिए बाप कहता है मेरी माताएं बहुत बंधन में बंधी हुई, समझा? उनको कैसे छुटकारा मिलेगा? मिलेगा तो श्रीमत से, पर श्रीमत को समझे तो सही अच्छी तरह से, एक का दूसरा न समझ के बैठे। इसलिए बाबा कभी-कभी कहता है कोई ऐसा कर्म हो करने का तो पूछ के करो, अपनी मत से करो तो पाप न कहाँ कर लियो। आपको ट्रस्टी करके मैंने घर में रखा है, समझा नहीं? तो ट्रस्टी क्या करते हैं, मालिक ने जो चीज दी है वो अंदर अपनी नहीं समझनी है। अगर अपना समझ लिया तो अमानत में खयानत डाल दी, पाप नहीं है। सेवार्थ बाबा ने रखा, तू मेरा बच्चा ट्रस्टी होके घर में रहो, परंतु उस घर में मैंने अपना समझा, ये धन मेरा, ये बेटा मेरा, ये पति मेरा, ये संबंधी मेरा, समझा? रग है ना सूक्ष्म, इसको पकड़ना जरूर। ये अमानत में खयानत पड़ जाती है अंदर से। बाबा ने रखा ट्रस्टी करके, मेरी चीज है, बच्चा आवे आगे, ये बाबा का बच्चा, बेटा तू किसका हो? तू बाबा का है। कई ऐसी शिक्षा देती है माताएं छोटे छोटे बच्चों को, तू आत्मा कहाँ हो? फिर बच्चा दिखाता है मैं यहाँ आत्मा हूँ। बेटा बताओ बाबा कहाँ है? परम धाम। बेटा ब्रह्मा बाबा कहाँ है? क्योंकि चित्र लगा हुआ होता है, वो चित्र बैठ के बच्चों को समझाते हैं। ये है माता गुरु ट्रस्टी। बेटा तू किसका बेटा हो? शिव बाबा का, ब्रह्मा बाबा का। तू ब्रह्मा कुमार हो? हाँ मैं ब्रह्मा कुमार। तू ब्रह्मा कुमारी हो? हाँ मैं ब्रह्मा कुमारी हूँ। तो ये तो हुआ ना भाई, बच्चे को शिक्षा देना मैं कौन हूँ। जो सुन के आए वो आके बच्ची को सुनाया। कई पढ़ी लिखी बच्चियां होती है, कॉलेज में जाती है, स्कूलों में जाती है, बेचारियों को क्या संग मिलता है, कितना घंटा वो दूसरी बाहर की पढ़ाई करती है। पढ़ाई जो बाहर की करेगा उनको कितना अच्छा संग चाहिए। वहां तो गई बेचारी को आठ घंटा सात घंटा बाहर की पढ़ाई मिली, उसमें विचरण किया। घर में आई आई खाना पीना खाया, फिर किताब लेके बैठ गई, सोई, फिर गई खेल खेलने सैरी के घर, सखी के घर में। क्या जीवन उस बच्ची की बनी, क्या मां ने सोचा उस बच्ची के लिए।
कन्यादान महादान। आज भी आप नेपाल में देखेंगे रवाज है, तो जो कन्याएं हैं जब शादी करती है, पहले शिव की प्रतिमा जो रखी है ना, पशुपति को शिव कहते हैं, शिव है उसका नाम, तो पशुपति कहते हैं, उनसे शादी करा के पीछे उस लड़के से शादी करानी है, क्योंकि उनमें ज्ञान थोड़ी है कैसे शिव बाबा से सग, हम सगाई कराए, <laughs> कैसे के मिलन मनाए आत्मा का परमात्मा से, उन बेचारों को क्या पता। यहाँ तो मिलन मनाते हैं ना, हमारी सगाई भी हुई तो हमारी शादियां भी हुई, हमारा तो सब संबंध एक से हो गया। उनकी बुद्धि भटकती रहती है सबसे संबंध बेचारों का, तो उनमें महत्व डालना चाहिए। वास्तव में तू किसकी हो, आत्मा किसकी है? ये तो पीछे का बंधन है, देह का। देह के बंधन में तो रस्सियां बंध जाती है, दुख कितना फील होता है एक दो से, कितनी एक दो से फीलिंग होती है। घर में देखो कोई बेटा कपूत निकलता है, बाहर में घूमता फिरता है, पता लगता है माँ को ये कोई लड़की के छेड़छाड़ करता है, कोई लड़की छेड़छाड़ करके आई है, कितना दुख माँ को होता है। ऐसे कपूत बच्चे पैदा हो गए, जो कुल का जो है बदनामी है, बड़े ते बड़ी बदनामी तो यही होती है। इसलिए इसको जल्दी शादी कराए, जवान जवान बच्चे बच्चियां कैसे रखे, क्योंकि आज की जिंदगी में देह अभिमान अहम भाव है, देह धारियों से अटैचमेंट होती है। क्योंकि मॉडर्न लाइफ में पिक्चर देखना, नावल पढ़ना, घूमना, दोस्त सखियां सब ऐसे मिलते हैं। तो घर का श्रृंगार उस बच्चे को कैसे बनाए, छोटेपन से बेचारे का चरित्र सुधर जाएगा कैसे। ये पाप नहीं है बच्चे का कोई ध्यान ही न रखे माँ, अपना ही समझे मेरे को ही करना है। पर माँ जो खुद संपन्न होती है, समझदार होती है, उनको आएगा इसको भी पुण्यात्मा बनाए, संकल्प जरूर आएगा, चाहे मुख से बोले न बोले, उसकी जीवन अपने घर में ऐसी होंगी जो बच्चे का ध्यान रहेगा, ये योग्य मेरी माँ है। कम में कम इतना तो फील करे। जो बच्चा घर में रहे, पोतरा रहे, पति रहे, संबंधी दूर से आवे मिलने के लिए, तो ऐसे साधारण तो घर गृहस्थी न समझे। तो ये गृहस्थी घर में जैसे और जगह जा रही है वैसे इसके घर में हम जा रहे हैं। अरे इस घर में, ये तो मंदिर में मैं जा रही हूँ, ऐसे उनको फील होवे कि ये एक मंदिर है। और मंदिर उसको फील होगा जिसने मंदिर बनाया होगा, प्रैक्टिकल घर को।
कईयों ने बाबा को कमरा ही नहीं दिया है, कोई स्थान ही नहीं दिया है बाबा को, जगह ही नहीं दिया है। बच्चों को जगह दी, पोतरों को जगह दी, पुत्रियों को जगह दी, सब कुछ दिया। बाबा को एक इतना छोटा कमरा भी बना के नहीं रखा मूर्ति, जहाँ खुद योग में बैठे, परिवार को बिठाए, कोई बाबा के महावाक्य बैठ के सुनाए, वाइब्रेशन वायुमंडल घर का बनाए सके। तो जहाँ बाबा ही नहीं हाजिर रखेंगी तो उस घर का वाइब्रेशन क्या होगा, वायुमंडल क्या कहाँ से बनेगा? बनाने के लिए भक्ति मार्ग में भी हमने देखा कि हमको भक्ति मार्ग में कहानियां जब सुनाते थे, कहते थे आ, एक कमरा ग्रंथ साहब का रखो आप, देवी देवताओं का चित्र रखो, अच्छे अच्छे चित्र रखो, ग्रंथ साहब पढ़ो, ये, ये जप साहब पढ़ो, सुखमनी पढ़ो। छोटेपन से हमने ये किया है, क्योंकि हमारी लौकिक माँ बहुत भक्ति में थी, बारह बजे तक न खाना न पीना, बैठी रहती थी, पढ़ती रहती थी। तो हम देख के सीखे नहीं उसको, भाई वो खाती पीती नहीं है, नाश्ता ही नहीं करती है, और वो ऐसे बैठी रहती है, भागवत पढ़ा, गीता पढ़ी, सुखमनी पढ़ी, जब सब पूरा नहीं करेंगी उठेंगी नहीं कमरे से। सारा कमरा बना के रखा है। और हम ज्ञानी तू आत्मा, उनका भक्ति का देख के बच्चे भगत बने। और अगर आप योगी घर में बैठी है, राजयोगिनियां, एक एक योग्य न है सच्ची, किसी से मन लगाया है? योग माना आत्मा का संबंध बाप से, और योगिनी घर में होवे इतनी पवित्र, और उनके बच्चे अज्ञानी बन जावे, वाइब्रेशन ही नहीं जाता है, वायुमंडल घर में न बने। इसका मतलब पूरा उसने घर को बनाने की कोशिश नहीं की है। भक्ति में कोशिश करते हैं वायुमंडल घर का अच्छा बन जावे, भक्ति में आ जावे। और यहाँ इतनी पुण्य आत्माएं बाबा की, उन्होंने क्या किया? बच्चों के लिए घर बनाया, बच्चों के लिए ही सब कुछ किया। घर को बनाना, वायुमंडल कैसे हमारे घर का बने, उसके लिए संकल्प क्या किया, क्या प्रैक्टिकल में किया। सुबह सवेरे उठ के वहां तो आती है सभी सेंटर पर, परंतु अपना घर सेंटर बनाया या वो ही सेंटर है।
अगर अपना घर सेंटर नहीं बनाया तो वो उनकी ट्रस्टी काहे को हुई? बाबा ने क्यों घर में रखा? तो घर को मंदिर बनाओ। जब बाबा ने इसलिए घर में सभी को रखा है तो वो बाबा की श्रीमत मेरे कानों में नहीं गूंजती है। मैंने क्या किया? बाबा की मत पर चल रही हूं या बच्चों के मत पर चल रही हूं या मन के मत पर चल रही हूं या संबंधियों के मत पर चल रही हूं। क्या कहेंगे दूसरे, ये ब्रह्मा कुमारी होके बच्चों को भी खराब करती है, उनको भी ज्ञान में ले आती है, उन कईयों को आता है। इनको बच्चा इतना जवान हो गया है, अब शादी नहीं कराएंगी, जवान लड़की को भी शादी नहीं कराएंगी, क्या इन्होंने बनाया है। कई संकल्प उठते हैं, मन कमजोर अपना। दुनिया तो कहेंगी, दुनिया क्या नहीं कहेंगी, बेचारे दुनिया की बुद्धि कहाँ है, उनको है क्या राइट क्या है, रॉन्ग क्या है, पुण्य क्या है, पाप क्या है, उनको पता तो नहीं है। वो तो बेचारी माया के मुख में पड़े हैं, उनके ऊपर तो हमको रहम करना है, और वो समझते हैं हम इनके ऊपर रहम करते हैं। ऐसे मत करो, वो तो वो समझते हैं हम रहम कर रहे हैं, वो हमारे ऊपर क्यों चढ़ाई करे, उनको ये संकल्प क्यों आवे हम इनको राय देवे, तू ऐसे मत कर। समझा नहीं? ये सोचने की बातें हैं, ये कमजोरी है अपनी, तभी अपना घर बनाए नहीं सके है। जिसने जो कहा थोड़ा अंदर आता है, ये भी ठीक कहती है, ये भी ठीक है, पता नहीं हम भी चल सके पूरा न चल सके, फिर दुनिया समाज क्या कहेंगी, ये चल सका बच्चा न चल सके, फिर इधर उधर, फिर क्या दुनिया कहेंगी, क्या समाज कहेंगी। ये सारी कमजोरी। पहले ही आह्वान उसका किया, कमजोर संकल्पों को बुलाया, तो जब खुद <laughs> बुलाएंगी तो दूसरे वार कर लेंगे, कमजोर के ऊपर कमजोर वार करता है, ऐसे वार कोई नहीं करता है। बाबा ने हमेशा कहा है सी फादर, बाबा ने कहा है स्टूडेंट स्टूडेंट को देखे। कभी कहा भाई फलानी ने नहीं ऐसे बच्चों को शादी कराई दी, उसने अपने बच्चों का ध्यान रखा, ठीक घर को कर दिया, और हम ही ऐसे करें फिर क्या कहेंगे, हम भी ऐसे करते हैं। ढीली हो गई, उस स्टूडेंट को देख के स्टूडेंट ढीला हो गया। जब भी स्कूल में पढ़ते हैं स्टूडेंट को स्टूडेंट को देखता है क्या, वो कहते हैं टीचर जो पढ़ाता है वो मैं पढ़ूं।
और वो पढ़ाई में होशियार होता है स्टूडेंट, जिसका ध्यान पढ़ाई में होता है। टीचर क्या पढ़ाए रहा है वो स्टूडेंट स्टूडेंट को नहीं देखते। कई स्टूडेंट फेल हो जाते हैं, उन जिनका ध्यान पढ़ाई में नहीं होता है, खेल पाल में होता है, लड़कों लड़कियों का होता है, कहाँ दूसरों से कुछ शौक होता है खेल में पाल में, वो क्यों आगे नंबर लेंगे। पर दूसरे जो फर्स्ट नंबर आते हैं, सेकंड नंबर आते हैं, वो उस स्टूडेंट को थोड़ी देखते हैं। ये पढ़ाई नहीं करता है तो मैं भी नहीं करूं, ये ऐसा करता है तो मैं भी ऐसा करूं। कभी किया है क्या पढ़ाई? तो बाबा कहते हैं ये पढ़ाई भी है, बाप है, घर है, अलौकिक परिवार भी है, तो ये यूनिवर्सिटी भी है, पढ़ाई भी है। तो पढ़ाई तो अच्छी तरह से करनी है ना, पढ़ाई से ही हमारी प्रारब्ध है। और पढ़ाई जो है वो इसे ही जीवन में हमको महसूस होता है हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। और जो बाबा पढ़ा रहा है हम ठीक वो कर रहे हैं, दिल शायद होती है, दूसरे भी समझते हैं ये स्टूडेंट पढ़ाई अच्छी करती है। आज दादी जानकी ने देखा ये लिख रही है, इसको देखा मेरे आगे बैठी, कहा ये कौन है? मैं कहा ये करनाल की है माता, नाम भूल गया था कहना। कहा मैं सदैव देखती हूँ इसकी कॉपी पेंसिल हाथ में होती है और इसका पढ़ाई में बड़ा ध्यान है, आगे आगे ऐसी पढ़ाई करेंगे। अभी भी देखो सामने बैठी है, पढ़ाई बैठे कर रही है। तो कहा मैं मेरा ध्यान जाता है तो यहाँ सुनने वाले, पढ़ाई पढ़ने वाले जो है ना, दिल से मेरे को ये करना है। कौन कौन सी माताएं हैं मैं जांच रखती हूँ। तो यहाँ किन को शौक है कुछ बनने का, समझा ना, उनको थोड़ा आगे और ले लाना चाहिए। तो हमने उनको कहा, यानी इसको ही कहा था, पूछा था ऐसे से, तो तुमने घर में बाबा को रखा है? तो पहले नहीं रखा था, अभी कहा तो हाँ अब रखा है, बहुत अच्छा वातावरण, वायुमंडल इतनी खुश है, बात नहीं पूछो, वातावरण ही घर का बदल जाता है, प्रैक्टिकल है। और जिसके घर में वो वातावरण बाबा का ही नहीं रखा होगा तो वातावरण क्यों बदलेगा, वायुमंडल क्यों बदलेगा? उसने क्या किया उसके लिए, सेवा क्या की है, कैसे बनाना है घर को। मूर्तियां जैसे घर में ना फोटो निकालते हैं, सारे संबंधी मिलके फोटो निकालते हैं, वो फोटो रखे है, कहाँ एक्टर का फोटो रखा है, कहाँ नाचने वाली का फोटो रखा है, कहाँ के बहू का रखा है, कहाँ शादियों का रखा है, वो ही सब देखते रहती है चित्र।
बाबा ने कहा है ये चित्र घर में रखो। हाँ, कौन से चित्र रखना है? भक्ति मार्ग में भी देवताओं के कहते हैं चित्र रखो। और ये अपने परिवार से, कुटुंब से जो निकाला है ना, ये बेटा है, पोतरा है, डोतरा है, हम हमारे सारे परिवार का इकट्ठा फोटो है। इतना देख देख के खुश होती रहती है। तो योग कहाँ लगा हुआ है अंदर? योग तो देह के संबंधों में लगा हुआ है, उसका ही फोटो देख के खुश हो रहे हैं। शादी बच्चे को कराएंगी, कहेंगी ऐसे कुछ, ये ये हमारा देखो कैसे शादी में यहाँ जन्या आई है, यहाँ वो लड़की ऐसे बैठी है, अभी यहाँ हम ऐसे बैठे हैं उनके साथ। ये योग है क्या? योगनियां ऐसे करती है क्या? खुश होती है क्या? उसको तो लज्जा आनी चाहिए। ऐसे फोटो हम कैसे हाथ में उठा सकते हैं, दिखा सकते हैं? बाबा कहता है कि ये कसाई के हाथ में बच्चे को देते हैं, बच्ची को देते हैं। हमको शब्द वो याद आते हैं ना दिल में, बाबा के सामने बाबा के सुना हुआ है नहीं, तो हमको बहुत रहम आता है, खास कुमारियों और कुमारों के ऊपर, क्योंकि उनकी जिंदगी पहले अच्छी है, बेचारे क्यों जावे उस जिंदगी में। अंतिम जन्म है, इसके बाद दुनिया भी पुरानी, अंतिम जन्म, अंत जन्म में बाबा को याद करके शरीर सब छोड़े, पवित्र होके छोड़े तो पवित्र दुनिया में तो आवे। चलो जन्म जन्मांतर पता नहीं था, पाप करते आए, अपवित्र बनते आए, ब्रह्मचर्य का व्रत तो नहीं रखा, पता ही नहीं था इसका, तो हमने तो समझा था प्रवृत्ति ऐसे ही हो चली आई है शुरू से। अब जब पता पड़ता है, इससे हमारी आद मध्य अंत गिरावट हो गई, यहाँ से दुख शुरू होता है। जब दुख यहाँ से शुरू होता है तो उससे किस बेचारे को बचाने की चीज हम करें ना ध्यान। आज कोई छोटे बच्चे को बिच्छू काटता है, देखते हो तो आप क्या करेंगे? बच्चे को उठा के इधर कर देंगी जबरदस्ती भी, क्योंकि आपको पता है ये बिच्छू इसको जहर देगा, मर जाएगा बच्चा, तो आपको दुख होगा, मरेगा तो बिच्छू को काटेगा इसको। तो ये काटना नहीं है। अपने बच्चे जहर में चले जाए, विश्व है ये, जहर है एक प्रकार का। आद मध्य अंत यहां से दुख होता है, तो उस में जहर में क्यों बच्चे को भेजे? कईयों को होता है मेरी बहू आएंगी, मैं तो हल्की हो जाएंगी, घर संभालेंगी, इसका मतलब अपनी आ सकती है। हाँ, स्वार्थ, हाँ, स्वार्थ वाला कभी सेवा नहीं कर सकेगा।
सेवा माना स्वार्थ न हो, निस्वार्थ सेवा, उसको बाबा मदद करेगा। जिसमें कोई भी स्वार्थ है, किस प्रकार का भी स्वार्थ अंदर रहा, उनकी सेवा सफल नहीं होंगी, क्योंकि ये बहुत कमजोरी है स्वार्थ दूसरे में रखना। यही तो हम कहते हैं दुनिया में जो है सबका स्वार्थ है, स्वार्थ है मतलब कि ये दुनिया सारी मतलब के है, कुटुंब परिवार सब मतलब ही मिले। एक बाबा है निस्वार्थ सेवा कर रहा है, बच्चों को श्रृंगार कर रहा है। ये ब्राह्मण ही है जो निस्वार्थ सेवा कर सकती है, कुछ नहीं चाहिए किसी से, एक तू ही सहारा। जब सर्व संबंध एक से है, एक बाबा है, वो ही सहारा। भक्ति में भी कहा तू ही एक सहारा, तो अब प्रैक्टिकल स्वयं आया है, सहारा नहीं बनता, पर अपना निश्चय होवे ना, अपना फेथ अपने में नहीं होगा तो बाबा क्यों मदद करेगा। आपने क्या निश्चय किया अपने को? अपने को पहले निश्चय करो तो बाबा मदद देवे नहीं। और पेपर तो आएगा, पेपर में फेल क्यों हो जाए? पेपर तो सब तरफ से आएंगे, स्टूडेंट लाइफ है हमारी। पेपर तो देह का भी आएगा, देह के संबंध का भी आएगा, देह के पदार्थों से भी आएगा, भूतों से भी, इविल सोल वालों से भी आएगा, लेकिन उनसे हिसाब किताब उन आत्माओं से है जो प्रवेश कर जाते हैं, उनका भी उद्धार करना है हमको। ऐसे नहीं है डरना है, अरे इसमें इविल सोल है, जा, कोई के पास जाए निकालने, झाड़ लगाए निकल जावे। योग शक्ति की अपनी कमी है, इसका मतलब उन्हों में शक्ति है, हमारे में नहीं है। योग शक्ति इकट्ठी नहीं की है, निश्चय नहीं। जो चीज हमको मिली है, बाप मिला, सर्वशक्तिवान मिला, उसने पढ़ाया, लायक बनाया, सेवा सिखाई, विश्व के आगे किया, कितना प्यार, कितनी कुर्बानी उसके आगे, कितनी श्रीमत। दुनिया बदल जाए न बदलूं हम। जिस जो अनुभवी होता है वो कब किसके कहने पर नहीं चल सकता। एक ईश्वर की मत, इसका मतलब दूसरी के मत से चलता है, उसको अनुभूति नहीं है मैं एक के मत पर की चलने की, उसने लाभ नहीं लिया, कोई प्राप्ति नहीं की। जिसने इतना खजाना दिया, खजाना एक कान से सुन के दूसरे से निकाल दिया।
क्योंकि अपने घरों में जो रहते हैं ना दिल से, रुचि से, तो वो उनको जो है ना अंदर घूमता है बुद्धि में, संकल्पों में, तो वो जो खजाना मिलता है वो प्रैक्टिकल नहीं आता है, शक्ति भरती नहीं है, क्योंकि वो संकल्प चलती है ना अपने घर का, बाहर का, दुनिया का, उसका उसका, कोई कुछ सुनाता कोई, तो संकल्प वो चलते ने में अंदर शक्ति भरती नहीं है, खाली खाली, अनुभवी नहीं हो सकेगा। बाबा ने हमको क्या दिया, फालतू संकल्प है इधर उधर के, बहुत अंदर आत्मा कमजोर हो जाती है। तभी तो कई बेचारे जाके आते हुए भी बाहर की निंदा सुनेंगे, बाहर की बातें सुनेंगे, संग के रंग में आ जाएंगे, रंग फिर देहधारियों का चढ़ जाएगा, ईश्वरी रंग खत्म कर देते हैं, समझा? तो श्रीमत क्यों है अन्न भाई, अन्न पवित्र खाओ, संग पवित्र रखो। इसका मतलब बाबा ये किसके लिए कह रहा है? जो सेंटर में रहते हैं उनके लिए थोड़े ही है, सब बच्चों के लिए बाबा कह रहा है। अगर बचना है, आत्मा को शक्तिशाली बनाना है तो परहेज है। आज डॉक्टर आपको कहे तो शरीर के बीमारी में तू ये खाना न खा, खाएंगी तो जरूर है, सिर्फ दवा से क्या होगा, सिर्फ सुनेंगे पर प्रैक्टिकल न करेंगे तो उनसे कुछ नहीं बनता है सिर्फ दवाई से। हाँ ये नहीं खाना है, जब वो भी साथ में नहीं खाएंगी तभी बीमारी फर्क पड़ता है। आज उल्टियां किसको आती रहे, वो जूस पीता रहे, मैसूमी खाता रहे तो और उल्टियां और वो, वो हो जावे, नुकसान हो जावे, नहीं है तो ताकत की चीज। ऐसे ही बाबा कहती है, बाबा सब बच्चों को समझाता है घर में कैसे चलना है। घड़ी घड़ी मुख से कहेंगी मेरा लौकिक ये, मेरा लौकिक मेरा ये, सारा दिन इसमें रहेंगी तो अलौकिकता कैसे आएंगी? ऐसे समझो ये अलौकिक है, ये भी मेरा ये बेटा नहीं पर बाबा का बेटा है, पति बाबा का है, पति समझे ये बाबा की है, पोतरा बाबा का है, बाबा को बीच में जरूर डालो। बाबा को अगर नहीं डाला तो बाबा ये मोह की जालें जो है बहुत जन्म तिरसठ जन्म की है, जो इस जन्म में हमको खत्म करनी है, रस्सियां से बंधे हुए हैं। शरीर भी क्यों बीमार होते हैं, उनसे भी हमने कुछ किया है तभी बीमार होते हैं। सब बंधन कटने हैं, शरीर का भी बंधन कटना है।
तो वायुमंडल जो है भारी किस बातों से हो जाता है घर का वायुमंडल। समझो कोई बीमार हो जाता है, बार बार माँ कहेंगी, खुद भी बीमार कहेगा मेरे को बहुत बीमारी है, इसे डॉक्टर को दिखाओ, अब ये होता है, अब ये हुआ, फिर माँ भी कहे ये इसको क्या हो गया, अच्छा क्या करूं, उसको कहा उसको कहा, तो बेचारे बच्चे इधर उधर सारा वायुमंडल भारी हो जाता है। एक एक के बीमार होने से सब घबरा जाती है, पर जो बीमार हुए वो कहे कोई बात नहीं, कान के कान में चलो डॉक्टर को ले आया, जो कान में बात की वो बताए दी, सबको बताने की क्या जरूरत है, बार बार रिपीट बीमारी करे बैठ के तो वायुमंडल भारी हो जाएगा, समझा ना, दुख पैदा हो जाता है। अब किसने ये दुख पैदा किया? हमने किया नहीं, हम उस भारी वायुमंडल को हल्का कर दे, कोई बात नहीं है। बीमार भी कह ये तो होना ही है, कर्जदार आएंगे अपना कर्ज लेके जाएंगे और ये हम हल्के हो रहे हैं, तो कितनी खुशी हो जाती है। तो घर में भी ऐसे हल्का कर दिया तो वायुमंडल हल्का हो जाएगा, उसको बार बार रिपीट करने से वो वायुमंडल भारी हो जाएगा। एक बहू सास का झगड़ा हो जाता है, उसने दिरानी को सुनाया, उसने पति को सुनाया, उसने पोतरे को सुनाया, उसने बच्चे को सुनाया, वायुमंडल भारी हो गया, घर का वातावरण खराब, तनाव वाला हो गया, समाने की शक्ति नहीं थी, समाने की शक्ति के न कारण घर खराब, घर बनता ही नहीं है। है अपना संस्कार, इसके कारण घर बनता नहीं है, अपने संस्कार के कारण। तो ये पाप है, अपने पुराने संस्कार की पालना बैठ के करना और वो घर को भारी करना और भारी हो गई, ये मैं पाप का काम कर, घर को मंदिर नहीं बनाए रही हूँ, परंतु घर को पाप, पाप आत्मा होके पाप का कर्म कर रही हूँ। अगर मेरे से ऐसा कोई काम होता है तो तनावपूर्ण घर न होना चाहिए। चलो एक ने कहा मैं समाय लूं, क्या बात है, हर एक अपने संस्कार मुआफिक सबका अपनी तकदीर अपने साथ ले आया है, मैं उसके अंदर क्यों घुसूं, तो मेरी भी हालत खराब हो जाएगी। सब वैरायटी है, मैं किसके साथ क्यों उसमें, मैं अपने उस सीट अपनी आत्मा की नहीं छोड़ू। अरे बाबा कहती है शिव शक्ति सेना है, मैं यही सेना जो है सब कुछ करेंगी। ऐसे थोड़ी एक दो का नाम है, लक्ष्मी है, सीता है, ये है, वही माताएं बनी है, ये सारी सेना बनी है। वैष्णो देवियां है तो सभी है वैष्णो, लक्ष्मी है तो सभी लक्ष्मियां, यहाँ सेना बैठी है। बाबा ने सारी सेना को शिव शक्ति अवतार कहा। तो मैं ऐसी और ये वातावरण रखूं घर में, दूसरा भी मेरे को फील करे ये मैं देवी के घर में आया हूं, मैं मंदिर में आया हूं।
मैं इस वैष्णो देवी के घर में पहुंचा हूं, चेतन वैष्णो देवी बैठी है, लक्ष्मी बैठी है, ऐसे महसूस करे दूसरा, ये महसूस ही नहीं होता है। ऐसे लंदन जैसे शहर में मैं आपको क्या बताऊं, वहां मेरे को शाम को सबके घरों में भेजा जो प्रवृत्ति में रहती है माताएं। रोज शाम को मैं वहां जाती थी, सुबह क्लास होता था। मैंने कमाल देखी वहां सचमुच लंदन में, सबकी प्रवृत्ति बाल बच्चों सहित पवित्र। एक की बच्चे की शादी हुई और सारा बहू बेटा सब पवित्र, शादी करके, और ऐसे रही पड़ी है सर्विस साथी सेवा करने वाली। बाबा के बच्चे हैं, सब कहते हैं ये बाबा का बच्चा, ये ऐसे फीलिंग हमको भी आई। ये सचमुच प्रवृत्ति तो कमाल, अलौकिक प्रवृत्तियां सब रखी। और सबकी बंगला इतना पैसे होते, बंगले वो सब अपने मित्र संबंधियों को शाम को बुला के सत्संग करते हैं। वहां एक एक घर में मैं गई देखने के लिए कैसे सभी ने प्रवृत्ति रखी है। बाकायदे सबके पास बाबा का कमरा था। एक भाई ने क्या किया, उसके पास मकान नहीं था इतना, तो उसने क्या किया, एक स्टॉक रूम थी, बेचारा भाई अच्छा ऑफिसर, कमरा नहीं था, तो उस स्टॉक रूम में पट में अपना बिस्तरा लगा के, मैंने देखा, मैं कहा तू कहाँ सोता है इस कमरे में, तेरे बच्चे स्त्री, फिर तू कहाँ सोता है? कहते हैं मैं यहाँ सोता हूँ, पट में, बिस्तरे में, पूरा पट में ऐसे करके, और ऐसा स्टॉक का जिसमें दूसरी दूसरी चीजें पड़ी होवे। ये एक त्याग है ना। बाबा को कमरा इतना बड़ा दिया हुआ है, शाही, सब बच्चों को वहां बिठाता है। और स्त्री उसकी दूसरे धर्म की, खुद सिंधी था तो स्त्री थी स्पेन की, अलग फ्रेंच की, कहाँ की, वो ब्रह्मा कुमारी बन गई है पूरी, ऐसे चलती है। मैं गरी गरी उससे पूछूं, भाई तू कैसे रहता है, आपने क्यों शादी? कहता है वो अज्ञान काल में की ना, अभी तो देखो ये कैसे सब बन गए हैं। अपने जीवन त्याग से ना, त्याग, तपस्या, सेवा, कितना घर घर मंदिर बनाए दिया है उन्होंने। और यहाँ भारतवासी जिनकी संस्कृति इतनी ऊंची, पवित्र, देवता धरनी ये यहाँ की, और वो घर में विकार होता रहे, बच्चों को बचाए न सके, बाबा को कमरा न दे सके, बाबा कैसे मदद करेगा?
क्या त्याग है, क्या कुर्बानी है। वायुमंडल रखो ऐसा, चित्र वो उतारो जिसको देख के ये मेरा परिवार है, शादियों का, फलाने का, बाबा का रखो, अपने से ऐसे स्लोगन रखो। देखो कैसे ये सारा ओम शांति भवन देखो, चौ तरफ जो देखे इन स्लोगन को ही देखता रहे, चित्रों को ही देखते रहे। ऐसा घर बनाओ नहीं, स्लोगन लगा पड़ा होवे, चित्र ऐसे लगे पड़े होवे, कोई आवे तो उनको समझाए भी सके। हम ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमार या सेवा अर्थ है ना, चाहे वो घर है, बाबा ने रखा सेवा अर्थ है, फिर गृहस्थी क्यों बनाया अपने ही संकल्प से उस घर को? बाबा ने प्रवृत्ति पवित्र में रखा आपको सेवा अर्थ या गृहस्थी के रूप में रखा है। फिर बोल भी ऐसा हो जाएगा पुराना, संबंधी आएगा, पोतरा बच्ची आएंगी, बेटा आएगा, फिर पुराने संबंध से बात होगी। हमारी पुरानी स्वभाव संस्कार से बातचीत क्यों होवे? हम जैसे आपस में या दूसरों से हमारे पास जिज्ञासु आता है, हम ब्राह्मण मिलते हैं कैसे प्यार से, रूहाब से, रिगार्ड से मिलते हैं एक दो में, वो भी वही है, घर में भी वही बाबा के बच्चे बैठे हैं, हम अपना समझे गृहस्थी क्यों बात करते हैं? तो ये वायुमंडल किसने बनाया? हम नहीं बनाया घर का गृहस्थी वायुमंडल, क्योंकि हमने उनको बाबा का नहीं समझा, अपने को पूरा बाबा के आगे सरेंडर नहीं किया। तो मैं बाबा की हूं, मैं ब्रह्मा कुमारी हूं, योग्य हूं सच्ची। तो घर को बनाना चाहिए ना पहले, तभी तो दूसरे सेवाओं में सफल होंगे, नहीं तो कैसे सफलता होंगी। अंतिम घड़ियां कहती हो भाई पिछाड़ी दुनिया की अले पीछे आवाज मिले, यहाँ का आओ ना आओ, हमको दिखाई पड़ता है दुनिया की अंत है, चौ तरफ लड़ाइयां हैं, बाहर में अंदर में, तो अपने भी अंत करो नहीं, कर्मातीत अवस्था। हाँ, अपने कर्मातीत अवस्था नहीं करनी, अपने कर्म बंधन रख लेना, फिर कैसे सतयुग में आगे आएंगी। माला का दाना, विजयी दाना, ऐसे बाबा का वारिस बनो, गले में बाबा आपको लगाए, चूमे, प्यार करे, अरे तुम बहुत मेरी बेटी अच्छी हो, क्या तुमने अच्छा बनाए दिया। एक आत्मा क्या नहीं कर सकती है, विश्वास रखो अपने में। एक बाबा साकार में अकेला था, किसकी मदद थी बाबा को शुरुआत में? इतनी माताएं कन्याओं को रहम करके बचाया नहीं, पवित्रता में अपवित्र न हो गई। क्या बाबा के लौकिक घर सारे भाइयों ने हंगामा किया, क्या समाज ने हंगामा किया, क्या बाबा के घर को आके आग लगाई, क्या हमारे पत्थर चलते थे, सिर्फ पवित्र न रहे ये माताएं। बाबा के पास सारे शहर के मुखिया आ गए, बाबा इनको चार विकार भले समझाओ, पांचवा विकार पति के हाथ में है, वो उस पर नहीं समझाओ। बाबा ने कहा मैं भी तो गृहस्थी हूं, अभी मैं गृहस्थी हूं तो मेरे को किसने बचाया? मैं भी चलते चलते कहने वाला मैं थोड़े ही हूं, मैं गृहस्थी कैसे कह सकता हूं पवित्र रहो? कहेंगे तुमने तो बहुत गृहस्थ किया, हमको बचाते हो। <laughs> कहते हो नहीं गृहस्थी बनो। गीता में भगवान उवाच क्या है? काम महाशत्रु है। वो भगवान के वाक्य है, मैं तो मनुष्य हूं। मनुष्य थोड़ी कह सकता है काम महाशत्रु है, वो तो उसमें फंसा रहता है। कामेशु क्रोधेशु, मैं खुद उसमें फंसा रहा। ये तो भगवान आया है जिसने आके कहा है काम महाशत्रु है, इससे बचो। फिर भगवान के महावाक्य को मैं क्यों कहूं नहीं नहीं ऐसे न करूं, भगवान एक करे मैं दूसरा करूं, ऐसे कैसे हो सकता है? सबको समझाया ना अच्छी तरह से। बाबा डरा थोड़े ही समाज के बड़े बड़े आ गए हैं मुखी, अच्छा मैं ऐसे ही करता हूँ, अजय झगड़े पड़े, अच्छा मैं ढीला कर देता हूँ, अच्छो भले भले ये चार विकार जीतो, घर घर में झगड़ा लगता है बच्चियां, कोई बात नहीं, टाइम आएगा हो जाएगा। बाबा ने कभी ऐसा किया? ओ बाबा पवित्रता के लिए बच्चियां थूक पति पति खून करे ना वो उठाए लो, सेवा करो, सेवा में न डरो, पर पवित्र जरूर रहना। <laughs> बाबा झूठा तो नहीं, कम तो नहीं किया बाबा ने। बाबा ने कहा यहाँ से ही तो गिरावट है, फिर पुण्य, पुण्य की दुनिया कैसे, पवित्र दुनिया कैसे स्थापन होंगी? शिव बाबा ने ब्रह्मा को तो रखा निमित्त, पवित्र दुनिया स्थापन करो, फाउंडेशन ही कमजोर कैसे डालेगा <laughs> जिससे से कोई बन न सके। कैसे विश्व बदले? फाउंडेशन डालना है तो सामना करना पड़ता है। ये तो होगा, पेपर आएगा, बाबा का आया पेपर सब में पार हो गया, तो उसी लाइन पर हम चलते हैं, तो हम क्यों कमजोर हो गए? सी फादर, हमको बाबा को देखना है, बाबा ने जो किया वो हम करेंगे। तभी तो बाबा के पीछे पीछे बाबा के ही साथ तो रहना है, साकार बाबा के साथ संबंध तो फिर भी <laughs> उनके साथ ही सारे उसमें घूमना है। तो जो बाबा के साथ संबंध में बाबा जैसा रहेगा, बुद्धि बाबा के साथ होगी, शिव बाबा, तो वो ही वहां राजधानी भी उनके साथ रहेगा, नहीं तो दूर हो जाएगा। इसलिए इन बातों को गहराई में समझो, बाबा क्या हमारे से चाहता है, कितना रहम दिल बाप है, हमको कितना बचाना चाहता है, और हम फिर भी ऐसे अपनी मनमत अपनी कमजोरी से कमजोर होके चले। नारी स्वर्ग का द्वार है, स्वर्ग दिखाती है। वो भले सन्यासी कहे नारी नर्क का द्वार है, क्योंकि नर्क तो दिखाया नहीं पहले, अब तो नहीं नर्क दिखाना है, अब स्वर्ग का द्वार सबको दिखाना है। ये बाबा ने कहा है सेवा करो पुण्य की दुनिया, तो पुण्यात्मा बनना है ना, वो सेवा करनी है ना।
तो पावरफुल आत्मा बनो, आध्यात्मिक शक्ति, ये सारी सेना आध्यात्मिक शक्ति वाली है। उस शक्तियों में पदार्थों, धन में पदार्थों में पोतरे, वो कोई सुख है क्या? वो दुख भी बहुत देता है। अल्पकाल है ना, शरीर भी तो कोई अल्पकाल है। कोई का ससुरा शरीर छोड़ता है, कोई का पति के शरीर छोड़ता है, बेटा शरीर छोड़ता है कि रोते हैं। कितनी बुरी बात लगती है, रोने की क्यों जिंदगी बनाई। बाबा कहता है एक दुख का आंसू अगर आया मेरे बच्चों को तो बहुत पाप किया। ये बाबा का आवाज नहीं घूमता है। दुख का आंसू, प्रेम का आंसू आवे, खुशी से आंसू आवे, दुख वही दुख के दुनिया के आंसू के, फिर वही हमारा वो क्या बदले हम। कोई शरीर छोड़ता है, हमने क्या सेवा की उसके आगे, कुछ भी नहीं, क्या जीवन अपनी दिखाई, रोने की दुनिया दिखाई अपने। हम खुद दुखी है, हमको अटैचमेंट है। कोई कहती है हाँ हम भले हमारे को अंदर से नहीं है, रोते हैं, पर समाज है ना, कहेंगे ये तो रोती नहीं है ब्रह्मा कुमारियां, ये क्या सिखाते हैं, इनको प्यार ही नहीं है। अब फिर दुनिया के मत पर आ गई नहीं, यहाँ से कमजोरी होती है। अगर आप देहधारी मनुष्यों को याद करेंगी तो आपका मन कभी पावरफुल ताकत वाला नहीं हो सकता है, क्योंकि दुनिया तो है ही कमजोर न, देहधारी है, देह अभिमानी है, उनकी बातों में हम क्यों आ जावे। क्या भी कहे, दुनिया कहती मुझको पागल, मैं कहती दुनिया पागल। <laughs> उनके बातों में आप क्यों आते हो? <laughs> उन्हों के आप और शक्तियों के दिखाओ कैसे हम बैठे हैं योग में, भाषण करो, योग सिखाओ, उन्हों को समझाओ, खड़े होके ललकार करो। ब्रह्मा कुमारियों को बुलाते हैं, जब भी कोई शरीर छोड़ते हैं तो हमको बुलाते हैं, भैया के भाषण करो। आप ब्रह्मा कुमारियां नहीं हो क्या? आप गृहस्थी हो क्या? आपको बुलाना चाहिए। तो आप घर में ही बैठ के नहीं रोएंगी तो आपको कौन बुलाएगा? आप उसे सेवा कौन कराएगा? कोई नहीं सेवा कराएगा। पर जब ये आप घर में देखेंगी भैया आज ये गया, आज ये गया, ऐसे योग युक्त होके बैठी है, समझाए रही है, उसका प्रभाव पड़ता है संबंधियों के ऊपर। पहले भले कुछ भी कहे, कहेंगे आखिर यही है। हमारे पास अमृतसर में एक लौकिक है, ये एक माता है, उसको एक ही बेटा था और उसका पति साधु संत महात्माओं में बहुत विश्वास, और वो यहाँ ज्ञान में आती थी। पत, बेटे ने शरीर छोड़ दिया, उसको एक आंसू नहीं आया और उसने सबके आगे भाषण किया, बैठ के समझाया, सब जो आते थे वहां उनको समझाती रही। बेचारी तक पति को आंसू आया, भले उसने इतने गुरु किया, सारा टाइम उसका विश्वास महामंडलेश्वर में हमारे सामने भी करता था, अपने को समझता था मेरे पास सब कुछ है। बेटा गया तो रोना रोना, मोह थोड़ी जाता है उन्हों का, मन मेरे में लगाओ। मेरा जब सन्मुख है ना, हमारे बाप पढ़ाए रहा है, हमारा तो मन लगा हुआ है, उससे सब संबंध है, तो हमको क्यों दुख होगा? हमको पता है सर पे एक खाल छोड़ता है, दूसरी नहीं लेता है। जो जिसका टाइम है, जो जाएगा विनाशी है, वो पक्का हो गया है। रोना का एक है, दुख का एक है। दुख रूपी दुनिया में हम सुख रूपी दुनिया बनाए रहे हैं। और हमको सुख बांटना है या दुख बांटना है? ये रोया वो दुख बांटा, पाप किया, नहीं रोया समझाया सुख बांटा। सुखदाता के बच्चे सुख बांटे या दुख बांटे, क्या करना है? सुख बांटना है ना, फिर क्यों रोना? और हमने देखा उस माता के सब संबंधी सचमुच आते हैं, ले आते हैं, तो कहते हैं यही एक मीरा माता है जो एक बेटा इसका चला गया, हमको समझाती है। हम रोते हैं, ये हमको रोना बंद कराती है माँ, और संबंधी जो बाहर से आता है उनको रोना बंद कराती है, तो उसका प्रभाव पड़ता है। थोड़ी दूर वो कहेंगे माँ रोती नहीं है, ये होता है, क्यों इसका प्यार नहीं है। वो कहते हैं ये देवी है, देवी सचमुच। ऐसे प्रभाव निकलता है, समाज के उसमें ना आना चाहिए। आप ठीक बनो। हाँ, बाबा का ऐसे ही थोड़ी नाम हो तो ये डिसर्विस हो जाती है, तो क्या कहते हैं हमको भगवान पर आता है, भगवान पर आता है तो खुद बैठ के रोती है, ये क्या करती है? तो इसलिए अब बाबा कहता है रहो भले घर में, सब करो, परंतु अंदर संस्कार जो है पुराना स्वभाव, संस्कार, संकल्प, समय, इन बातों में न गवाओ। अभी आप अपनी स्व उन्नति करो, अभी टाइम नहीं है, अभी कहाँ तक ये आप करते रहेंगे, लोगों के उसमें चलेंगे। लोक लाज कुल मर्यादा भक्त मीरा ने भी खोई, जो भक्त न थी। आप तो बाबा के बच्चे, ब्राह्मण बच्चे, ब्राह्मण तो सबसे ऊंचे है, देवता भी पीछे है, ब्राह्मण ही देवता बनती है। क्यों ब्राह्मणों का नाम है ब्राह्मण सेवाधारी है। आज से कब नहीं अपने को कहना हम गृहस्थी है, हम सेवाधारी है, बस पक्का कर दियो। कोई दृढ़ संकल्प है यहाँ करो तो हम सेवाधारी है। बस बाबा ने हमको सेवा के लिए ये दिया है शरीर।
चाहे मनसा सेवा, चाहे वाचा सेवा, चाहे कर्मणा सेवा, हमारे से ये होंगी सेवा, पुण्य का काम। हम पाप नहीं कब करेंगे। आए हैं पाप कटने या पाप बनाने आए हैं, किस लिए आए हैं? आहुति तो ब्राह्मणों ने दी है ना, यज्ञ रचा आहुति किसने दी? ब्राह्मणों ने। सब जो भी पुरानी चीज है स्वाहा स्वाहा, सब इकट्ठे कहते हैं ना स्वाहा, तो ये ब्राह्मणों सब पुरानी चीज स्वाहा करते हैं नहीं। तो ये भी इतना अविनाशी ज्ञान यज्ञ बड़ा रचा हुआ है, उसमें स्वाहा करो नहीं, स्वाहा करके जाना है। अब क्या कहेंगे अपने को, मैं कौन हूं? हाँ, ट्रस्टी। फिर भी ये नहीं कहा कि सेवादारी हूं। <laughs> ट्रस्टी में फिर भी मिलावट के टाइम आ न जावे, खयानत न हो जावे। <laughs> हाँ, सेवादारी पक्का, ट्रस्टी तो ठीक, पर खयानत न करे ट्रस्टी कह के, सेवादारी। जैसे यहाँ आते हैं ना मधुबन में, उनका नाम क्या रखा है? सेवाधारी। ये सेवाधारी है, और वो समझती है मैं सचमुच सेवा के लिए मधुबन आई हूँ। सब कुछ भूल जाता है। उन माताओं से पूछो तो सही, अनुभव कितना खुश होती है। भाई सेवाधारियों का आज क्लास है, ऐसे कहते हैं ना, भाई सेवाधारी को बुलाओ, उनको पक्का हो गया है हम सेवाधारी है, समझा? क्योंकि कर्म, कर्म ऐसे करती है सेवा का, यज्ञ की सेवा आके करती है, तो पक्का दूसरे भी कहते हैं सेवाधारी, तो पक्का हो जाता है मैं सेवाधारी हूँ। आप भी ऐसे पक्की हो जाएंगी ना घर में, तो दूसरे भी आपको गृहस्थी नहीं समझेगा, वो भी समझेगा वैष्णो के पास, देवी के पास जाती है, योग्य है ये, समझा नहीं? सेवाधारी है, जो जाता है उनको कुछ ना कुछ अच्छी बातें सुनाती है। इनके पास जाओ, टाइम वेस्ट नहीं जाता है, इधर उधर परपंच नहीं है, जब भी जाओ तभी उनसे कुछ ले आती है, गमा के नहीं आती है टाइम, कुछ तो नवीनता होवे उनके। ऐसा करो, वो सब एक एक के परिवार में कितने होते हैं, सब समझे हमको ले चलो, आपको कहाँ से ये मिला ज्ञान, हमको ले चलो मधुबन, हमको ले चलो। आपका मधुबन से इतना प्यार होगा, श्रीमत से प्यार होगा, बाबा से होगा, उनमें भी वो डाल देंगी खजाना। वो कहते हैं ना, तो योग शिविर में तो कोई भी आ सकता है, हमने ना थोड़े किया है। योग शिविर रखा ही इसलिए तो मित्र संबंधी इनके आवे। हाँ, लिमिट फिर खास दादी को अड़ी रखी जाती है, फिर बस भरा के अलग आती है वो। आप फिर वो, वो आना चाहिए ना बुद्धि में, कैसे इनको ले जाऊं, वो प्लान आवे, इतने बस जितने तैयार करो, फिर दादी को लिखो दादी हमारे इतने हैं, फिर अलग हमको टाइम दियो, तो थोड़ा पांच दिन की बात है, हम वो हो जावे। महत्व अपने पास होगा तो दूसरे में महत्व आएगा, उनमें इतना महत्व भरो, कुछ तो करो।
बाकी क्यों नहीं, जोन में भी ऐसे हम कर सकते हैं। हाँ, योगा शिविर कर दिया, उन सब संबंधियों को वहां ले आया योग, क्योंकि जोन में जरूर कोई ना कोई के पास बड़ी बिल्डिंग होती है। हाँ, मधुबन पहले, मधुबन पीछे, मैं क्या गरी गरी कहे तो मधुबन तो जरूरी है, पर करो ना, सेवा करो। बहुत पुण्य, बहुत शक्ति, खुशी, आप समझेंगी सचमुच झूला तो अभी है, सतयुग में झूला तो पीछे है, पर हम सदैव ज्ञान के झूले, प्रेम के झूले, आनंद के झूले में झूल रही है। कहेंगे इनकी तो भरपूर है, संपन्न, अंदर से क्या इनमें देखो क्या नशा, ईश्वरी नशा भरा पड़ा है, सदैव देखो इनके नैन, इनके चैन, कहाँ इनका लव जा रहा है, प्यार जा रहा है। ईश्वरी प्यार वाले का चेहरा ही बदल जाता है, चिन्ह बदल जाते हैं। तो ऐसे अभी इसके बाद ऐसा लगे एक एक का घर मंदिर, हम मंदिर में जा रहे हैं। वो मंदिर में जो जाते हैं ना, तो दो पैसा डाल के हाथ जोड़ के चली गई। ये चेतन की देवियां के मंदिर में आए तो कुछ मिले उनको, ऐसे नहीं पैसा रख के सिर्फ चले जावे, चेतन देवियों के आगे लेन देन करके जावे, नहीं, हमको कुछ नहीं किसी से चाहिए, ये अविनाशी ज्ञान धन देना है और ये हम देवे, वो न देवे हम देवे। बाबा के रतन जो हमको मिले है वो हम उनसे भरपूर कर देवे। अब समझा नहीं? तो ऐसी भरपूर रहना। बाबा कहता है संपन्न मेरे समान बनो, समझा ना? तो कैसे बनेंगे? जो बाबा ने किया वो हमको करना है। जैसे बाबा चला तो बुद्धि बाबा में लगी रही, लगी रही। जब भी कोई देखो विघ्न आता है या कोई ऐसी बात समस्या आती है, या बाबा होता तो क्या करता, हम भी ऐसे हल करती है। सेंटर है नहीं, कई समस्याएं सेंटर की ब्राह्मणों की भी आती है अपने परिवारों में, क्या नहीं आता है। वहां तो सात आठ बच्चे होते हैं या कितने होते हैं, भिन्न भिन्न स्वभाव, भिन्न भिन्न संस्कार। फिर कोई बात होती है, समस्या होती है, तो हम कहती है बाबा होता तो यहाँ क्या करता, आप ही नहीं हल कर सकते हैं। बाबा को याद जरूर करते हैं, क्योंकि बाबा ऊपर से निर्णय शक्ति कितनी पूरा सुप्रीम है, तो सुप्रीम की मत पावर देती है ज्यादा। तो बाबा को याद करके उसके हल कैसे करना है, बिगड़ी को कैसे बनाना है, ठीक करना है, नहीं ठीक होवे तो किनारा कर देना है, ऐसे कमजोर नहीं बनना।
बिगड़ी को बनाना है। बाबा बिगड़ी को बनाने लिए आया है, हम बच्चे बिगड़ी को बनाने वाले हैं, समझा नहीं? प्यार बाबा का बांटना है। ऐसे ऐसे करके संकल्प पॉजिटिव अच्छी पावरफुल कर करके ताकत ले आओ अपने में, आध्यात्मिक शक्ति बढ़े, फिर योग आपका बहुत अच्छा लगेगा। फिर योग में नींद कभी नहीं आएगी। संकल्प है ना अच्छे पावरफुल, वो नींद करने, अभी देखो नींद आती है, सब कैसे सुन रहे हैं। मैं जब आई तो थोड़ा ऐसे ऐसे, क्यों शांति में बैठे थे तो काम तो ऐसे हो जाता है। <laughs> क्या करे, <laughs> कितने तक क्या सोचे। <laughs> या रमणीक है ना, योग भी हमारा रमणीक है। ऐसे ऐसे सोचे अच्छे अच्छे, वाह मेरा भाग्य, वाह मेरा ड्रामा, वाह बाबा, देखो बाबा ने कितनी ताकत दी, बाबा ने मेरे घर को कैसे, ऐसे बाबा बाबा करते रहो तो मजा ला किसका काम तो ऐसे हो गए, होगा ही नहीं। करके देखो, योग हमारा पावरफुल है, बहुत लाल कर देने वाला है, आत्मा सतो प्रधान बनाने वाली है। अच्छा ओम शांति। <laughs> टाइम हो गया। मीठी मीठी माताएं हैं, प्यारी प्यारी माताएं हैं। हाँ अच्छा जी।